नमस्कार मैं है अनुशका बिहारी नियूज में आपका स्वागत है बिहार में छटे चरन के शिक्षक नियूजन में राज के करीब 32,000 सरकारी स्कूलों में 94,000 शिक्षकों की बहाली की प्रकिरिया चल रही है इसके तहट पहली और दूसरी कांसलिंग पूरी हो गई है और अब तीसरी कांसलिंग के लिए नया स्ट्डियू जारी कर दिया गया है तीसरे फेस के गांसिलिंग के लिए 18 अगस्त से ओनलाइन आविदन मांगे गए हैं और आविदन करने की अंतिम तारीक 17 सितंबर तक ही है ऐसे में बहुत सारे लोगों को इस आविदन प्रक्रिया के बारे में कन्फूजन है कि इसके लिए आविदन करने की पातरता क्या है कितनी सीटों के लिए आविदन हो रहे हैं, सबसे ज़्यादा सीट, किस जिले में हैं और भी बहुत सारे सवाल हैं जो की अब्यारती जानना चाहते हैं ऐसे में हम आपके मन में आ रहे हैं सारे सवालों की जवाब इस वीडियो में देने जा रहे हैं जिसके बाद आपको पता चल जाएगा कि आप भी आविदन भढ़ने के पात्र है या फिर नहीं, तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं बिहार के शिक्षा विवाग द्वारा साल 2019 में ही 94,000 शिक्षक बढ़ती के लिए आदेस दिये गए थे और आविदन मांगे थे जिस पर काफी जंजट और हाई कोट के हस्तच शेप के बाद इसे साल जुलाई महीने से बहाली का रास्ता साफ हुआ इसके तहट पहली और दूसरे चरण की काउंसलिंग हो गई है अब तीसरे चरण में माधिमेक और उच्छ माधिमेक इसकोलों में शिक्षक बहाली के लिए आविदन मांगे गए है इसमें कुल 32,714 बदों के लिए आविदन शुरू है और अपलाई करने के अंतिम तारिक 17 सितमबर है इसके तहट जुला प्रखन और 35 तर पर नियोजनिकाई काउंसलिंग करेगी जिसके बाद अंतिम मेरिटलिस्ट 6 दिसंबर तक जारे की जाएगी बताते चले कि 22,714 रिक्तियों में उच्छ मादिमिक स्कूलों में 9,389 शिक्षकों की बहाली होनी है तो वहीं मादिमिक स्कूलों में 13,325 शिक्षकों की बहाली होगी सबसे ज़्यादा खाली सीट की बात करें तो दर्भंगा जिले के स्कुलों में सबसे अधिक 2,804 सीट खाली है जबकि पटना में 2,058 सीट खाली है ऐसे में यहाँ सबसे ज़्यादा आविदन भियाने की संभावना है दूसरी तरफ औरंगबाद, पूर्वी चंपारन, भोजपूर, समस्तिपूर, नवादा, गया, नालंदा और रोहतास में भी 1,000 से ज़्यादा सीट खाली है कटिहार, कुर्णिया, बकसर, बेगुसराय में भी शिक्षकों के रिक्तपद है अब आपको बताते हैं कि कौन-कौन इन सीटों के लिए आवेदन कर सकते हैं इन पदों पर STET 2011 पास वैसे अभियर्थी आवेदन कर सकते हैं जो 26 सितंबर 2019 तक नियूकती सिसम्मंदित जरूरी अहरता रखते हैं यानि की B8 की डिग्री रखते हैं साथ ही 2017 STET के पास अभियर्थी भी प्रशिक्षित होने की दशा में आवेदन कर सकते हैं इसके अलावे वैसे अभियर्थी भी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं जिनोंने साल 2011 में STET किया हो और उस वक्त B8 ना किया हो मगर B8 सत्र 2016-18 तक में नामांकर लेकर पास कर लिया हो आपको बताते चले कि इन सीटों पर साल 2019 और 2020 में सीट 8 पास हुए अभियर्थी आवेदन नहीं कर सकते हैं साथ ही इसमें DLA पास अभियर्थियों को भी कोई प्राथमिक्ता नहीं दी गई है साथ ही इन पदों के लिए जो भी अभियर्थी 2019 में ही आवेदन दे चुके हैं उन्हें इस बार फिर से आवेदन करने की कोई जरूरत नहीं है साथ ही आपको बता दे कि अगर आप मादिमिक्षिक्षक के लिए आवेदन करते हैं और आपके पास इतिहास या भुगोल के अलावे अर्थशास्त्र और राजनेति शास्त्र में डिगरी है तो काउंसलिंग के वक्त आपके पाच अंक अलग से जोड़े जाएंगे तो यह थी तीसने चलन के काउंसलिंग के पूरी जानकारी आप भी अगर अहरता रखते हैं तो जल्द ही आवेदन कर ले वरना 17 सितंबर के बाद आवेदन करने की तारेक खत्म हो जाएगी अगर आप भी आपके कोई सवाल बचे हो तो आप कमेंट सेक्सन में हमसे पूछ सकते हैं तो आज के इस वीडियो में इतना ही तब तक के लिए नमस्कार